आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। पहले एक अपील, कोविड मरीजों की संख्या फिर से बढ़ रही है, इसलिए सभी श्रोताओं से अपील है कि कोई भी कोताही न बरतें, सभी सुरक्षा उपायों का पालन करें और 45 वर्ष से ऊपर के सभी लोग बेहिचक टीका लगवाएँ, सुरक्षित रहें और इन आसान उपायों का पालन करें। मास्क पहनें, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी बनाए रखें, हाथ और मुँह साफ रखें। अब मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा-भारत और बांग्लादेश अस्थिरता, आतंकवाद और अशांति के बजाय विश्व में स्थिरता, प्रेम और शांति चाहते हैं। प्रदेश के 700 थानों में शुरू होगी महिला हेल्प डेस्क, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने की घोषणा। और कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए कल विदिशा, उज्जैन, ग्वालियर और नरसिंहपुर में भी रहेगा लॉकडाउन। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज कहा कि भारत और बांग्लादेश अस्थिरता, आतंकवाद और अशांति के बजाय विश्व में स्थिरता, प्रेम और शांति चाहते हैं। बांग्लादेश के ओराकांडी में मोथुआ समुदाय को संबोधन में श्री मोदी ने कहा कि दोनों देश अपनी प्रगति के माध्यम से विश्व की प्रगति देखना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि कोरोना महामारी के दौरान भारत और बांग्लादेश ने अपनी क्षमताएँ सिद्ध की। आज दोनों राष्ट्र मिलकर इस महामारी से दृढ़तापूर्वक संघर्ष कर रहे हैं। श्री मोदी ने कहा कि भारत यह अपना कर्तव्य समझता है कि made in INDIA vaccine बांग्लादेश के नागरिकों तक पहुँचे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि महिलाओं की सहायता के लिए प्रदेश के 700 थानों में महिला हेल्प डेस्क की स्थापना की जाएगी। इन थानों में महिला अधिकारी पदस्थ होंगी, जिससे पीड़ित महिलाएँ आसानी से अपनी रिपोर्ट दर्ज करा सके। उन्होंने कहा कि पीड़ित महिलाओं की मदद के लिए हर थाने का अलग मोबाइल नंबर दिया जाएगा। श्री चौहान आज भोपाल में घरेलू हिंसा पर कठोर कानून बनाने के संबंध में एक बैठक को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान श्री चौहान ने कहा कि घरेलू हिंसा में महिला के अंग भंग की स्थिति में अधिक कठोर दंड का प्रावधान किया जाएगा। प्रदेश में आज से समर्थन मूल्य पर रबी फसलों की खरीदी शुरू हो गई है। कृषि मंत्री कमल पटेल और पर्यटन मंत्री उषा ठाकुर ने सीहोर के जमुनिया में चना, मसूर, सरसों उपार्जन केंद्र का शुभारंभ कर इसकी शुरुआत की। इस केंद्र पर महिला स्व सहायता समूह द्वारा रबी सीजन की फसलों की समर्थन मूल्य पर खरीदी की जाएगी। खंडवा में भी आज से समर्थन मूल्य पर चना उपार्जन का कार्य शुरू हुआ, जो 15 मई तक जारी रहेगा। आगर मालवा में इसके लिए उनचालीस केंद्र बनाए गए हैं।
प्रदेश में कोरोना संक्रमण की बढ़ती हुई रफ्तार को देखते हुए अब भोपाल, इंदौर और जबलपुर के साथ ही विदिशा, उज्जैन, ग्वालियर, नरसिंहपुर तथा सौसर में भी कल लॉकडाउन रहेगा। भोपाल में होली समेत दूसरे त्योहारों पर सार्वजनिक आयोजन पर रोक लगा दी गई है। लोग सिर्फ़ घर पर रहकर ही त्योहार मना सकते हैं। इस दौरान सभी तरह की रैली, जुलूस, प्रदर्शन और धरने पर रोक रहेगी। शिवपुरी से हमारे संवाददाता ने बताया है कि आज जिला प्रशासन की ओर से एसडीएम अरविंद वाजपेयी ने बाजारों में नगर पालिका और स्वास्थ्य विभाग की टीम के साथ रोको टोको अभियान चलाया। छतरपुर में भी कलेक्टर शीलेंद्र सिंह ने लोगों से घर पर ही होली मनाने की अपील की है। शहडोल में कोविड 19 के 25 और छिंदवाड़ा में 32 नए प्रकरण सामने आए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल सुबह 11 बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। यह इस मासिक रेडियो कार्यक्रम की पचहत्तरवीं कड़ी होगी। अब कुछ समाचार संक्षेप में। गुना में गेहूँ उपार्जन के संबंध में कल समिति प्रबंधकों और ऑपरेटरों को प्रशिक्षण दिया जाएगा। शिवपुरी में कल कलेक्ट्रेट कार्यालय के सभाकक्ष में सोलर ऊर्जा विषय पर एक कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है ज़रूरी। नमस्कार।